गाइस कैसे हैं आप लोग? उम्मीद है आप लोग अच्छे होंगे। आज हम लोग सीखेंगे कि इस तरह के डिज़ाइन को, यानी इस तरह के Curve Design को coreldraw में किस तरह से ट्रेस करते हैं। अगर आप लोग सीखना चाहते हैं तो बने रहिए हमारे साथ और चलिए विदाउट टाइम वेस्टिंग शुरू करते हैं। तो गाइस मैं यहाँ पे उस इमेज को इंपोर्ट कर लेता हूँ। यहाँ पे देखिए आप इंपोर्ट पे क्लिक करके डायरेक्टली इसको यहाँ से इंपोर्ट कर सकते हैं, या फिर आप यहाँ पे फाइल में जा कर के यहाँ पे आपको मिल जाएगा इंपोर्ट का, इस पर क्लिक करके आप उस फाइल को सिलेक्ट करेंगे। सिलेक्ट करने के बाद इंपोर्ट पे क्लिक करेंगे और इस तरीके से ड्रैग कर देंगे। तो देखिए यहाँ पे इंपोर्ट हो चुका है। अब मैं इसको क्रॉप कर लेता हूँ। यहाँ पे क्रॉप टूल लेना है और इस तरीके से मैं यहाँ पे इतना क्रॉप कर लेता हूँ और ये क्रॉप हो चुका है। अब उसके बाद इसकी जो साइज़ है उसको मैं इंक्रीज़ कर लेता हूँ। समथिंग मैं यहाँ पे पहले मैं इसको लॉक कर देता हूँ। लॉक करने के बाद क्या होगा कि यहाँ पे जो मैं साइज़ डालूँगा वो प्रोपोर्शनली यहाँ पे इंक्रीज़ होगा। जैसे मैं यहाँ पे डाल देता हूँ वन थाउजेंड और इंटर करता हूँ तो इस तरीके से ये प्रोपोर्शनली इंक्रीज़ हो चुका है। अब गाइस यहाँ पे इसको ट्रेस करने के लिए हम पेन टूल का यूज़ करेंगे, जिसका यूज़ हमने पिछले वीडियो में सीखा। तो चलिए हम लोग यहाँ से पेन टूल सेलेक्ट करते हैं, पेन टूल। अब गाइस यहाँ पे देखिए इसका कलर ब्लैक है। अभी मैं जब इसको ट्रेस करूँगा तो मेरा लाइन का कलर भी ब्लैक है, तो यहाँ पे ये पता नहीं चलेगा कि कौन सा लाइन है। तो इसके लिए मैं क्या करूँगा, यहाँ पे आउटलाइन को, यानी आउटलाइन के कलर को मैं चेंज कर दूँगा। तो आउटलाइन का कलर आपका यहाँ से चेंज होगा। देखिए यहाँ पे इस पर आप डबल क्लिक कीजिए, ये ओपन होगा। यहाँ से आपको कलर मिल जाएगा। यहाँ से कोई भी कलर आप सिलेक्ट कर सकते हैं। मैं जैसे यहाँ पे रेड कलर ले लेता हूँ इस तरीके से। ओके, तो देखिए यहाँ पे ये कलर आ चुका है आउटलाइन का। अब मैं पेन टूल सेलेक्ट करता हूँ। पेन टूल सेलेक्ट करने के बाद चलिए हम लोग इसको ट्रेस करना शुरू करते हैं यहाँ से। गाइस सबसे पहले हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पे इस इमेज को लॉक कर देंगे। तो मैं यहाँ पिक टूल को सिलेक्ट करता हूँ, इमेज को सिलेक्ट करता हूँ, उसके बाद राइट क्लिक करके यहाँ पे देखिए आपको मिलेगा लॉक। इसको लॉक हम लोग इसलिए करेंगे कि जब भी हम लोग इस पर काम करेंगे तो इधर उधर मूव हो जाएगा, तो हमारा डिज़ाइन यहाँ पे ख़राब हो जाएगा। तो इस वजह से हम लोग पहले यहाँ पे इसको लॉक कर देंगे ताकि इधर उधर ये मूव ना हो सके। और चलिए हम लोग यहाँ से शुरू करते हैं और उसके बाद इधर क्लिक करेंगे और इस तरीके से ड्रैग करेंगे, यानी आपको लेफ़्ट क्लिक करके होल्ड करना है और इस तरह से ड्रैग करेंगे। तो देखिए यहाँ पे ये हो चुका है। देखिए इधर आना है नीचे, तो यहाँ पे एक हैंडल बन चुका है। अब हमें क्या करना पड़ेगा, इस हैंडल को यहाँ पे डिलीट करना पड़ेगा, एक हैंडल को। इसके लिए आपको कीबोर्ड से अल्ट का की दबाना है। अल्ट की दबा के रखेंगे और यहाँ पे आकर के इस नोड पे क्लिक कर देंगे।
देखिए यहाँ पे इधर वाला हैंडल डिलीट हो चुका है। अब हम लोग अपने मर्ज़ी के मुताबिक किसी भी तरफ जा सकते हैं। पहले क्या होता था कि यहाँ पे बिजियर हैंडल बनता था, उसके वजह से ये दोनों हैंडल यहाँ पे मूव कर रहा था। तो अब हम लोग अपने मर्ज़ी के मुताबिक किधर भी जा सकते हैं। तो इस तरीके से हम लोग यहाँ पे इसको ट्रेस करते हैं। अब देखिए यहाँ पे हमें इस वाले हैंडल को डिलीट करना होगा, तो अल्ट दबाना है और उसके बाद इस पर क्लिक कर देना है, तो यहाँ पे ये डिलीट हो जाएगा। उसके बाद फिर से हम लोग यहाँ पे ड्रॉ करेंगे कुछ इस तरीके से। अब देखिए यहाँ पे ये हैंडल आ रहा है। अब हम लोग इधर मूव कर रहे हैं तो इसको डिलीट करना नहीं पड़ेगा, क्योंकि ये इधर देखिए ये सही से बन रहा है लाइन इस तरीके से। अब मैं इधर करता हूँ, अब देखिए यहाँ पे फिर से डिलीट करना पड़ेगा। तो गाइस थोड़ा सा वीडियो मैं फॉरवर्ड करता हूँ। अब यहाँ पे क्लिक करके मैं इसको ज्वाइन कर दूँगा लाइन को। अभी ज्वाइन नहीं हुआ है, इस पर क्लिक करना है आपको। तो चलिए थोड़ा वीडियो को मैं फॉरवर्ड करता हूँ ताकि आप लोगों का टाइम सेव हो सके। इस तरीके से आपको बना लेना है। तो चलिए हम फॉरवर्ड करते हैं वीडियो को। तो गाइस मैं यहाँ पे एक काम और करता हूँ, जैसे हम लोग जितना यहाँ पे ट्रेस कर चुके होंगे इसको मैं फिल कलर दे देता हूँ, यानी इसका कलर मैं फिल कर देता हूँ इस तरीके से, ताकि हमें पता चले कि कितना डिज़ाइन इधर बन चुका है। आपका यहाँ पे शेप ज्वाइंट होना चाहिए, यानी लाइन ज्वाइंट होना चाहिए, तब जा कर के यहाँ पे कोई कलर फिल होगा। तो इस तरीके से मैं यहाँ पे कलर फिल कर देता हूँ। गाइस इसको हम लोग यहाँ पे थ्री पॉइंट कर्व लाइन से भी बना सकते हैं। जैसे मैं यहाँ पे थ्री पॉइंट कर्व लाइन लेता हूँ और फर्स्ट पॉइंट इस तरीके से, और ड्रैग करके यहाँ पे रिलीज़ करना है माउस को, और उसके बाद इस तरीके से थर्ड पॉइंट, और यहाँ पे इस तरीके से हम लोग थ्री पॉइंट कर्व लाइन को यूज़ कर सकते हैं। ये डिपेंड करता है आपके ऊपर कि आपको किस टूल पे ज़्यादा बेटर कर सकते हैं। थ्री पॉइंट कर्व लाइन को सही से यूज़ करना जानते हैं तो इससे भी कर सकते हैं। थ्री पॉइंट कर्व लाइन में थोड़ा सा प्रॉब्लम होता है कि लाइन सही से ज्वाइंट नहीं हो पाता है। जैसे देखिए यहाँ पे हमने थ्री पॉइंट कर्व लाइन का यूज़ किया है, और जैसे मैं इसको फिल कलर दूंगा तो ये यहाँ पे फिल नहीं होगा कि कुछ पॉइंट यहाँ पे ओपन है। इसको सबसे पहले ज्वाइन करना पड़ेगा। तो इसको हम लोग किस तरीके से ज्वाइन करेंगे, सबसे पहले हम लोग यहाँ पे सबको सेलेक्ट करेंगे इस तरीके से। सेलेक्ट करने के बाद देखिए यहाँ पे ज्वाइन करो। अगर यहाँ पे ये टूल आपका नहीं आ रहा हो तो आपको क्या करना है कि नीचे आपको इस तरीके से प्लस का आइकन मिलेगा, इस पर क्लिक करना है। और क्लिक करने के बाद देखिए यहाँ पे सभी कमांड्स आपको दिखने लगेगा। जैसे हमारा ज्वाइंट था, ज्वाइन करो, तो ज्वाइन करो, देखिए यहाँ पे चेक है। अगर आपका कोई भी टूल यहाँ से अनचेक हो जाता है तो यहाँ से इसको चेक कर सकते हैं। गाइस आगे हम लोग इन सभी कमांड्स पे काम करेंगे, सबको बारीकी से समझेंगे। आगे हम लोग इन सभी टूल्स को सीखने वाले हैं, तो आपको यहाँ पे टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है।
अब सबको यहाँ पे इस तरीके से सेलेक्ट करेंगे। सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे ज्वाइन कर्व्स में आना है और उसके बाद यहाँ पे आपको गैप दे देना है, टॉलरेंस गैप। तो मैं समथिंग टेन एम एम दे देता हूँ यहाँ पे। उसके बाद अप्लाई। अब देखिए यहाँ पे ज्वाइन हो चुका है। अब हम लोग यहाँ पे कलर फिल कर सकते हैं इस तरीके से। तो यहाँ पे थ्री पॉइंट कर्व लाइन में ये प्रॉब्लम होता है, लाइन ज्वाइंट नहीं होता है। तो इस वजह से हम लोग यहाँ पे पेन टूल का ही यूज़ करेंगे, ये ज़्यादा बेटर होता है। तो चलिए यहाँ पे हम लोग वीडियो को फॉरवर्ड करते हैं। गाइज़ हमने यहाँ पे लगभग कंप्लीट कर लिया है। तो देखिए यहाँ पे एक लास्ट है, तो इसको भी हम लोग कर लेते हैं इस तरीके से। ये लास्ट वाला पॉइंट इस पे ज्वाइन करने के बाद हमें रिवर्स में इसको कर्व करना पड़ता है इस तरीके से। तो गाइस देखिए हमने यहाँ पे सबको ट्रेस कर लिया है और सब में कलर फिल कर दिया है। तो कलर फिल करने का यहाँ पे एक और बेनिफिट है। तो देखिए यहाँ पे जो भी मिस्टेक्स होगा आपको इस तरीके से क्लियरली नज़र आएगा। तो जैसे मेरा यहाँ पे देखिए लाइन कर्व नहीं हुआ है, तो अब हम लोग यहाँ पे मैनुअली इसको फिक्स कर सकते हैं। जैसे मैं इसको सेलेक्ट करता हूँ, सेलेक्ट करने के बाद आपको यहाँ पे इसका हैंडल पकड़ना है इस तरीके से और इस तरीके से आपको कर्व करना है। अब देखिए गाइस यहाँ पे जब भी हम लोग कर्व कर रहे हैं तो पैरेलल में इसका जो भी हैंडल है वो भी यहाँ पे मूव हो रहा है। तो हमने पिछले वीडियो में सीखा था कि इसको कैसे ब्रेक करते हैं। तो इसके लिए आपको यहाँ पे कप नोट का ऑप्शन मिलता है। देखिए ये वाला टूल, इस पर क्लिक करना है। क्लिक करने के बाद जो आपका यहाँ पे लाइन कर्व हो रहा था पैरेलल में, वन हैंडल काम करेगा, यानी सिंगल हैंडल काम करेगा इस तरीके से, और इसको ईज़िली आप लोग यहाँ पे कर्व कर पाएंगे। अब गाइस देखिए यहाँ पे मैं इसको बना लिया हूँ अपने अकॉर्डिंग। सबको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद मूव कर लेता हूँ बाहर, या फिर पहले मैं एक रेक्टेंगल ड्रॉ कर लेता हूँ इसके बॉर्डर के लिए। मैं यहाँ से इस तरीके से एक रेक्टेंगल ड्रॉ करूँगा। उसके बाद सबको सेलेक्ट करने के बाद मैं मूव कर लेता हूँ। गाइस यहाँ पे ध्यान दीजिए, जब भी हम लोग सेलेक्ट कर रहे हैं, जो हमने ड्राइंग किया अभी, सिर्फ वही सेलेक्ट हो रहा था, क्योंकि ये हमारा इमेज यहाँ पे लॉक है, इस पर कोई मॉडिफिकेशन काम नहीं करेगा अभी, इस वजह से हमने इसको लॉक कर दिया था। अब देखिए यहाँ पे ये बन चुका है। अब हम लोग इसका जो फिल कलर है इसको रिमूव करेंगे इस तरीके से। सेलेक्ट करके यहाँ पे क्लिक कर दीजिए, इसका फिल कलर यहाँ पे रिमूव हो चुका है। ये वाला एरिया है, इसको हमें फिल करना है। तो इसके लिए पहले मैं सबको सेलेक्ट करता हूँ। सेलेक्ट करने के बाद इस रेक्टेंगल का सिलेक्शन यहाँ पे हटाना है, तो शिफ्ट के साथ इस पर क्लिक कीजिए। क्लिक करने के बाद अब इसको हम लोग ग्रुप कर देंगे। अब जो अंदर में ऑब्जेक्ट था ये सब ग्रुप हो चुका है। अब सबको सेलेक्ट करके कीबोर्ड से सी और ई दबाइए, ये सेंटर में आ जाएगा, हॉरिजॉन्टली भी और वर्टिकली भी। अब यहाँ पे स्मार्ट फिल टूल लीजिए, इधर से देखिए यहाँ पे आपको मिल जाएगा स्मार्ट फिल।
यहाँ पे इस तरीके से क्लिक कीजिए तो इसका कलर इस तरीके से फिल हो जाएगा। अब गाइस हमारा डिज़ाइन यहाँ पे रेडी है। अब हम लोग इसको एक्सपोर्ट कर सकते हैं। पहले इसको मैं मूव कर लेता हूँ। मूव करने के बाद इसका फिल कलर मैं रिमूव कर देता हूँ और इसको मैं डिलीट कर देता हूँ, इसको रहने देता हूँ। अब गाइस इसको अपने अकॉर्डिंग आप रिसाइज़ कीजिए। रिसाइज़ करने के बाद एक्सपोर्ट करने के लिए आपको यहाँ पे मिल जाएगा एक्सपोर्ट, या फिर फाइल में जा कर के यहाँ पे आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। यहाँ पे शॉर्ट में मेनू दिया होता है एक्सपोर्ट का, इस पर क्लिक करके आप एक्सपोर्ट कर सकते हैं। सीएनसी में हमें यूज़ करने के लिए DXF फाइल को एक्सपोर्ट करना पड़ेगा। तो देखिए यहाँ पे DXF AutoCAD, इसको सेलेक्ट करना है और जो भी फाइल का नाम देना चाहते हैं नाम दे दीजिए। नेम देने के बाद हम लोग एक्सपोर्ट कर देंगे। अब गाइस यहाँ पे एक्सपोर्ट करते वक्त आपको ध्यान रखना है, इसका जो यूनिट होगा वो अपने अकॉर्डिंग यहाँ पे सेलेक्ट कर लेना है आपको। जैसे मेरा मशीन यहाँ पे मिलीमीटर पे काम करता है तो हम लोग यहाँ पे मिलीमीटर्स को सेलेक्ट करेंगे। अगर आपका मशीन इंचेस पे काम कर रहा होगा तो इंचेस को सिलेक्ट करना है। तो मैं यहाँ पे अभी मिलीमीटर्स को सिलेक्ट करता हूँ और उसके बाद ओके करता हूँ। तो मेरा फ़ाइल यहाँ पे एक्सपोर्ट हो चुका है। तो गाइस इस तरीके से हम लोग coreldraw में डिज़ाइन को ट्रेस करते हैं। आई होप कि आप लोगों को समझ में आया होगा। अगर यहाँ तक आप लोगों को कोई दिक्कत या परेशानी हो तो कमेंट कर सकते हैं। कोई सवाल या सुझाव है तो कमेंट में बता सकते हैं। गाइस अगर आप नए हैं चैनल पे तो चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए और बेल के आइकन को दबा करके ऑल ऑप्शन को सिलेक्ट कर लीजिए ताकि आगे आने वाली कोई भी इन्फॉर्मेटिव वीडियोस आपसे मिस ना हो। तो इस वीडियो में बस इतना ही। चलिए हम लोग मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। जब तक के लिए take care and good bye.